दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे महात्मा ज्योतिबा फूले रोहिलखंड यूनिवर्सिटी बरेली के यूजी पीजी के इम्प्रूवमेंट फॉर्म ऑनलाइन 2024-25 के बारे में। जैसा कि अगर आप लोग भी महात्मा ज्योतिबा फूले रोहिलखंड यूनिवर्सिटी बरेली के किसी भी एफिलिएटेड कॉलेज से BA, BSc, BCom, BBA, BCA and BCom honours या फिर आप लोग MA, MSc, MCom के रेगुलर या फिर प्राइवेट या फिर एक्स स्टूडेंट हैं और आप लोगों का भी जो रिजल्ट आया है उसमें आपका बैक आई है, अब्सेंट आए हैं या फिर आपने जिस हिसाब से लिखा है उस हिसाब से आपको नंबर नहीं मिल पाए हैं, तो ऐसे में आप लोग अपने फिर से एग्ज़ाम दे के उस पेपर का सुधार कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं महात्मा ज्योतिबा फूले रोहिलखंड यूनिवर्सिटी बरेली के यूजी और पीजी के इम्प्रूवमेंट फॉर्म को कैसे अप्लाई करते हैं, क्या डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट होने वाली है, फॉर्म को अप्लाई करते हुए आपको किन बातों का ध्यान रखना है, इन सब के बारे में इस वीडियो में कंप्लीट इंफॉर्मेशन लेकर आए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। महात्मा ज्योतिबा फूले रोहिलखंड यूनिवर्सिटी बरेली के यूजी एंड पीजी के इम्प्रूवमेंट फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपको डायरेक्टली आना होगा Saxena Technical की ऑफिशियल वेबसाइट पर। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग वहां पे क्लिक करके डायरेक्टली यहां पर आ सकते हैं। यहां पर आने के बाद आपको कुछ महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन मिलेंगी, जैसा कि इंपॉर्टेंट डेट के बारे में, एप्लीकेशन फीस के बारे में, डॉक्यूमेंट लिस्ट के बारे में और साथ में इनकी ऑफिशियल वेबसाइट के लिंक भी यहाँ पर देखने को मिलेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे, अगर आप लोग भी यूजी पीजी के किसी भी कोर्स में आवेदन कर रहे हैं तो आपके जो आवेदन स्टार्ट हो गए हैं वो 23/8/2024 से स्टार्ट हुए हैं। इसकी लास्ट डेट यहाँ पर देख सकते हैं 1/9/2024 रखी गई है। फॉर्म को अप्लाई करने के बाद आपको इसकी फ़ी पेमेंट करने की भी लास्ट डेट 1/9/2024 रखी गई है। फॉर्म को फिल करने के बाद इसकी हार्ड कॉपी भी कॉलेज में जाके आपको सबमिट करनी है, जिसकी लास्ट डेट 1/9/2024 रखी गई है। दूसरे नंबर पे बात करेंगे एप्लीकेशन फीस के बारे में, तो अगर आप लोग भी जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी किसी भी कास्ट से आपको पर पेपर का 825 रुपए का पेमेंट करना पड़ेगा। ये पेमेंट आप लोग debit card, credit card, net banking, UPI में गूगल पे, फोन पे माध्यम से भी आप लोग पे कर पाएंगे। बात करेंगे डॉक्यूमेंट लिस्ट के बारे में, तो आपके पास लास्ट मार्कशीट होनी चाहिए, दूसरे नंबर पर आधार कार्ड होना चाहिए, तीसरे नंबर पर कास्ट सर्टिफिकेट, ये तीन डॉक्यूमेंट आपके पास होना जरूरी है। अब बात करेंगे फॉर्म को अप्लाई करने के लिए डायरेक्टली आपको इसी वेबसाइट पर अप्लाई ऑनलाइन यानी क्लिक here पे आपको डायरेक्टली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद डायरेक्टली हम आ चुके हैं एग्जामिनेशन पोर्टल पर और यहाँ पर इस पॉपअप को आपको बंद करना है।
इस पोर्टल का भी लिंक आपको डायरेक्टली वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग वहां पे क्लिक करके डायरेक्टली यहां पर आ सकते हैं। सबसे पहले हम आप लोगों को क्लियरली कर दें कि यहाँ पे किन स्टूडेंट के फॉर्म ओपन किए गए हैं, तो उसके लिए हम आप पे आ गए हैं एग्जाम स्टार्ट एंड डेट पर। यहाँ पर हम अपना सेशन सेलेक्ट करेंगे 23-24। जो स्टूडेंट 23-24 में एग्जाम दिए हैं उन स्टूडेंट के यहाँ पर फॉर्म ओपन किए गए हैं। तो अंडर ग्रेजुएट यानी यूजी को हमने सेलेक्ट किया। सर्च पे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं क्लिक हमने कर दिया है। सर्च पे क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं किन किन कोर्स के और किन किन स्टूडेंट के यहाँ पर फॉर्म ओपन किए गए हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं बीएड ईयरली, यहाँ पर देख सकते हैं सेमेस्टर का जिक्र नहीं हुआ है, ओनली ईयरली के स्टूडेंट का जिक्र हुआ है। यहाँ पर देखिएगा 22 अगस्त के से ये फॉर्म स्टार्ट हुए हैं। यहाँ पर देखिएगा रेगुलर लेफ्ट आउट प्रैक्टिकल, जो भी स्टूडेंट के प्रैक्टिकल छूट गए हैं किन्हीं भी रीजन की वजह से, वो स्टूडेंट यहाँ पे आवेदन करेंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं फाइनल ईयर के भी लेफ्ट आउट है। फिर आते हैं एक्स स्टूडेंट। एक्स स्टूडेंट होता है जो स्टूडेंट फेल हो जाते हैं उसके बाद भी किसी भी कारण की वजह से उनका प्रैक्टिकल छूट जाता है तो यहाँ पर आवेदन करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं रेगुलर इंप्रूवमेंट, जो स्टूडेंट रेगुलर पढ़ाई कर रहे हैं वो फेल हो जाते हैं उनके फॉर्म यहाँ पर ओपन किए गए हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा एक्स स्टूडेंट, एक्स स्टूडेंट यानी जो स्टूडेंट फेल हो जाते हैं उसके बाद भी उनकी बैक आ जाती है एक सब्जेक्ट में, तो वो भी यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं सारे जो स्टूडेंट की जिक्र हुआ है वो यहाँ पर ईयरली के स्टूडेंट का जिक्र हुआ है, सेमेस्टर का यहाँ पर कोई भी जिक्र नहीं हुआ है। इसके बाद आप लोग देख सकते हैं बीएससी मैथोलॉजी की, यहाँ पर ये भी यहाँ पर सारे वही स्टूडेंट ओपन किए गए हैं। इसके बाद यहाँ पर अगला कोर्स देखिएगा बीपीएड। बीपीएड में भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं सारे वही कोर्स ओपन किए गए हैं। इसके बाद आगे आप लोगों को और दिखाता हूँ, यहाँ पर देखिएगा ये कोर्स कौन सा है, ये यहाँ पर बीएससी ईयरली, यहाँ पर देखिएगा ईयरली, हर आपको कोर्स में ईयरली दिखेगा। अगर आप लोग सेमेस्टर के हैं तो आप लोग आवेदन अभी नहीं कर पाएंगे, सेमेस्टर के आगे ओपन होंगे, अभी केवल ईयरली के यहाँ पर ओपन किए गए हैं। अब ईयरली में आप लोग देखिएगा एक्स स्टूडेंट है, रेगुलर है और यहाँ पर एक्स के प्रैक्टिकल हैं और स्पेशल परमिशन भी यहाँ पर ओपन की गई है। अगर आप लोगों के कारण किसी भी कारण से कोई भी प्रैक्टिकल छूट जाता है तो आपकी स्पेशल परमिशन भी यहाँ पर ओपन कर दी है। इसके अलावा यहाँ पर देख सकते हैं और नीचे आएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं सारे जो भी कोर्स है, जैसा कि बीएससी होम साइंस, ये भी यहाँ पर ईयरली के स्टूडेंट की ओपन की गई है, सेमेस्टर की यहाँ पर कोई भी नहीं ओपन की गई है। अब बात करेंगे कि डायरेक्टली अगर आप लोग ईयरली के स्टूडेंट हैं और आप लोग भी अपने फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं, यदि आप लोग फेल हो गए हैं या फिर एब्सेंट हैं या फिर आपका प्रैक्टिकल छूट गया है, तो इन केस में आपको अपने फॉर्म को फिल करने के लिए आपको उसी वेबसाइट पर आना है। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहां पर क्लिक करके डायरेक्टली यहाँ पर आ सकते हैं। यहाँ पर आने के बाद आपको इस पर क्लिक करना है पहले नंबर पे, और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे। पहला ऑप्शन में आपको मिलेगा सप्लीमेंट्री बैक फॉर्म, तो आपको इस पर क्लिक मत करना है क्योंकि ये सेमेस्टर के स्टूडेंट का है। आपको यहाँ पर मिलेगा लेफ्ट आउट, जो स्टूडेंट यहाँ पर अपने प्रैक्टिकल छोड़ दिए किन्हीं भी रीज़न की वजह से, वो स्टूडेंट यहाँ पर आवेदन करेंगे और इम्प्रूवमेंट वाले यहाँ पर आवेदन करेंगे। आप लोगों को बता दें दोनों के फॉर्म को फिल करने का जो प्रोसेस है वो यहाँ पर सेम है, कोई भी चेंजेस यहाँ पर नहीं है। आपको अपना ईयर सेलेक्ट करना है, आपको यहाँ पर अपना कैटेगरी सेलेक्ट करनी है और यहाँ पर आपको अपना रोल नंबर फिल करना है। कंटिन्यू पे आपको डायरेक्टली क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके सामने आपको अपना ईयर सेलेक्ट करने का एक ऑप्शन मिलेगा। ईयर पे आपको क्लिक करना है और लॉगिन पे आपको डायरेक्टली क्लिक कर देना है। लॉगिन करते ही आपको यहाँ पर यूजर ऑथेंटिकेशन का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आप अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर को फिल कीजिएगा और गेट OTP पे क्लिक कीजिएगा। आप लोगों के पास अगर पुराना नंबर नहीं है तो आप लोग यहाँ पर नया रजिस्टर्ड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। OTP आपके नंबर पे सेंड किया जाएगा। OTP यहाँ पे फिल करेंगे, वेरीफाई OTP पे क्लिक करेंगे। OTP verify होने के बाद आपका जो फॉर्म है वो यहाँ पर कुछ इस तरह से ओपन होके आ जाएगा। फर्स्ट स्टेप में आपको यहाँ पर पर्सनल डिटेल, सेकंड में आपको एड्रेस डिटेल और थर्ड में आपको डॉक्यूमेंट डिटेल और फोर्थ में आपको एग्जाम डिटेल आपको देखने को मिलेगी। हालांकि हम यहाँ पर पर्सनल डिटेल पर आए तो यहाँ पर हमारी पूरी पर्सनल डिटेल देखने को मिलेगी। इसमें आपको किसी भी प्रकार का कोई भी एडिट नहीं कर पाएंगे। आप लोग डायरेक्टली थोड़ा नीचे आएंगे, यहाँ पर देख सकते हैं आपका शस्त्र कौन सा था, कौन सी डिग्री थी, कौन सा मीडियम था, कैटेगरी आपकी क्या थी, कौन सी डिग्री और कौन सा ईयर था, कौन सी यूनिवर्सिटी से, कौन से सब्जेक्ट थे, ये आपको यहाँ पर डिटेल देखने को मिलेगी। ये सारी डिटेल को आपको यहाँ पर अपडेट करना है और नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे डायरेक्टली क्लिक कर देना है, क्योंकि फर्स्ट स्टेप में आप लोगों को किसी भी प्रकार का कोई भी करेक्शन करने की आवश्यकता नहीं है। सेकंड स्टेप पर आएंगे तो यहाँ पर आपको एड्रेस, Email आईडी और फोन नंबर देखने को मिलेंगे। अगर आप लोग चाहें तो address, email ID, phone number को अपडेट कर सकते हैं। अगर आपकी सारी इन्फॉर्मेशन ठीक है तो आप यहाँ पर सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे डायरेक्टली क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर फोटो और सिग्नेचर आपके ऑलरेडी अपलोड किए होंगे, तो इन्हें आपको अपलोड करने की आवश्यकता नहीं है। यदि आप लोग चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप लोग अपना फोटो और सिग्नेचर चेंज कर सकते हैं। अगर आप लोग वही रखना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर डायरेक्टली सेव करना है और नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपको डायरेक्टली क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों हम आ चुके हैं एग्जाम फॉर्म की इंफॉर्मेशन पे, जहां पर आपको कुछ पर्सनल डिटेल देखने को मिलेगी, जैसा कि आपका नाम, माता का नाम, डिग्री, आपके सब्जेक्ट और यहाँ पे आपको पिता का नाम और कॉलेज का नाम, ये डिटेल आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। इसके बाद आपको ये कैटेगरी देखने को मिलेगी कि आप रेगुलर थे, प्राइवेट थे या फिर एक्स स्टूडेंट थे। ये सारी डिटेल देखने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा कि आप लोग 2024-25 में किसके लिए इंप्रूवमेंट के लिए आवेदन करना चाहते हैं, तो आप लोग यहाँ पर व्यू पेपर पे आप लोग क्लिक कर दें। व्यू पेपर पे क्लिक करने के बाद आपके जिस भी पेपर में बैक आएगी वो सारे पेपर आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। और यदि आपके बैक नहीं है या फिर आप अपनी मर्जी से इंप्रूवमेंट देना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर सारे पेपर देखने को मिल जाएंगे। आप जिस भी पेपर में इंप्रूवमेंट देना चाहते हैं उस पेपर को सिलेक्ट करके इम्प्रूवमेंट फॉर्म को यहाँ पर ऐड करके अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। और यदि आपकी जिसमें एक में बैक है तो आप लोग उस बैक का पेपर और पेपर नेम और पेपर कोड अपने रिजल्ट से ज़रूर मैच कीजिएगा। मैच करने के बाद आप लोग यहाँ पर सेव कीजिएगा और ऐड वाले ऑप्शन पे आप लोग क्लिक कर दीजिए। पेपर ऐड करने के बाद आपको एक ऑप्शन और मिलेगा सबमिट का। सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपको टोटल आपकी जो भी फीस है वो आपको देखने को मिल जाएगी। वो फी पेमेंट आप लोग debit card, credit card, net banking, UPI में गूगल पे, फोन पे के माध्यम से आसानी से पेमेंट कर पाएंगे। पेमेंट सक्सेस होने के बाद आपको कुछ इस तरह का जो साइड में दिख रहा है ये फॉर्म आपको देखने को मिल जाएगा और इस फॉर्म का प्रिंट आउट निकाल के आपको 1 सितंबर 2024 तक आपको अपने कॉलेज में जाके सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आपका जो फॉर्म है वो यहाँ पे सक्सेसफुल कंप्लीट हो गया है। इसके बाद आपका जो एग्जाम होगा उसकी स्कीम जारी होगी और साथ में एडमिट कार्ड जारी होगा। स्कीम और एडमिट कार्ड जारी देखने के लिए आपको इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। बाकी मिलते हैं एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।